EngTech चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं दीपेंद्र। आज हम बात करेंगे बियरिंग के बारे में कि बियरिंग क्या होता है और बियरिंग का क्या यूज़ होता है और बियरिंग कितने टाइप्स की होती हैं। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। आपने बियरिंग कहीं ना कहीं ज़रूर देखी होगी, जो आपको मैकेनिकल में हर जगह देखने को मिल जाएगी। जहां भी हमें शाफ्ट को रोटेशन देनी होती है वहां हम बियरिंग का यूज़ करते हैं। बियरिंग वर्ड अंग्रेजी के बियर शब्द से लिया गया है, जिसका मतलब होता है सपोर्ट करना। बियरिंग रोटेटिंग पार्ट को सपोर्ट करने का काम करता है और यह रेडियल और एक्सियल लोड को भी बियर करने का काम करता है। बियरिंग मशीन के रोटेटिंग पार्ट के फ्रिक्शन को कम करने का काम करता है और यह ऑपरेशन को स्मूथ बनाने का काम करता है। अब आपके मन में यह सवाल आ रहा होगा कि अगर हम बियरिंग नहीं लगाएंगे तो क्या होगा। तो अगर हम बिना बियरिंग के किसी भी शाफ्ट को रोटेशन देंगे तो उसमें बहुत हीट और फ्रिक्शन जनरेट होगा और शाफ्ट अच्छे से घूम नहीं पाएगी और शाफ्ट डैमेज हो जाएगी। आप अपने घर में फ़ैन को ही ले लीजिए। फ़ैन का मोटर शाफ्ट के सहारे लटका रहता है। जब हम फ़ैन को सप्लाई देते हैं तो फ़ैन घूमने लगता है। शाफ्ट ज़्यादा इधर उधर ना हो, यानी कि शाफ्ट स्टेबल रहे, इसके लिए हमें एक सपोर्ट की ज़रूरत होती है और इसी सपोर्ट को बियरिंग कहते हैं। बियरिंग और शाफ्ट के बीच में फ्रिक्शन को कम करने के लिए ऑयल या ग्रीस का यूज़ किया जाता है। उम्मीद करता हूँ आपको बियरिंग की डेफिनेशन समझ में आ गई होगी। जनरली जो हमारी बियरिंग होती है उन्हें गन मेटल का बनाया जाता है। अब हम बियरिंग के टाइप्स के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आपसे कभी पूछा जाए कि बियरिंग कितनी टाइप्स की होती हैं तो आप बियरिंग के दो टाइप्स बताइए कि बियरिंग दो टाइप्स की होती हैं। नंबर वन है फ्रिक्शन बियरिंग, नंबर टू आता है हमारा anti friction bearing. Friction type bearing में किसी भी प्रकार का रोलिंग एलिमेंट का यूज़ नहीं किया जाता है। फ्रिक्शन टाइप बियरिंग को plain bearing और स्लाइडिंग बियरिंग भी कहा जाता है। जबकि एंटी फ्रिक्शन टाइप बियरिंग वह बियरिंग होती है जिसमें शाफ्ट को घुमाने के लिए रोलिंग एलिमेंट का यूज़ किया जाता है। इसमें बियरिंग के बाहर वाले पार्ट को आउटर रेस बोलते हैं, जबकि अंदर वाले पार्ट को इनर रेस बोलते हैं। आउटर रेस और इनर रेस के बीच में रोलिंग एलिमेंट का यूज़ किया जाता है। फ्रिक्शन टाइप बियरिंग और एंटी फ्रिक्शन टाइप बियरिंग के अंदर भी कई प्रकार की बियरिंग आती हैं। तो सबसे पहले हम एंटी फ्रिक्शन टाइप बियरिंग के बारे में डिस्कस करेंगे कि कितने टाइप्स की होती हैं।
एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग में शाफ्ट को घुमाने के लिए रोलिंग एलिमेंट का यूज़ किया जाता है। इसमें बेयरिंग के आउटर रेस और इनर रेस के बीच में बॉल या रोलर का यूज़ किया जाता है, इसलिए बेयरिंग में फ्रिक्शन बहुत कम रहता है। बेयरिंग का आउटर रेस फिक्स रहता है, जबकि इनर रेस के अंदर शाफ्ट फिट की जाती है और ये शाफ्ट के साथ रोटेट करती है। एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग को रोलिंग एलिमेंट बेयरिंग और रोलिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग भी कहा जाता है। एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग दो टाइप्स की होती हैं। नंबर वन है ball Bearing और नंबर टू है रोलर बेयरिंग। सबसे पहले हम ball Bearing के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। जैसा कि नाम से ही क्लियर है ball Bearing, इसमें बेयरिंग के आउटर रेस और इनर रेस के बीच में बॉल का यूज़ किया जाता है, जो कि बेयरिंग को घुमाने का कार्य करता है। बॉल के बीच में जो ये आपको दिख रहा है इसको केज बोलते हैं। केज बॉल्स को पकड़ कर रखने का काम करता है और बॉल को एक दूसरे के कांटेक्ट में आने से भी रोकता है। ज़्यादातर ball bearing carbon chrome steel की बनाई जाती हैं और हाई स्पीड के लिए ball Bearing का यूज़ किया जाता है। ball Bearing में पहला टाइप्स आता है सिंगल रो ball Bearing. जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है सिंगल रो, यानी कि इसमें एक रो में बॉल अरेंज होती हैं, इसलिए इसे सिंगल रो ball Bearing कहा जाता है। Ball Bearing आउटर रेस और इनर रेस के साथ पॉइंट कांटेक्ट बनाती हैं, जिसके कारण ये एक्सियल लोड को आसानी से बियर कर लेती हैं और साथ ही साथ ये रेडियल लोड को भी आसानी से बियर करने का काम करती है। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि एक्सियल लोड और रेडियल लोड क्या होता है और ये शाफ्ट पर कैसे लगता है। जब शाफ्ट रोटेट करती है तब उस पर पूरी मशीन का लोड लगता है, जो शाफ्ट की रेडियस के साथ लगता है और ये रोटेटिंग शाफ्ट के परपेंडिकुलर लगता है और ये शाफ्ट पर ऊपर की तरफ से एक्ट करता है, या हम बोल सकते हैं ये शाफ्ट के 90 डिग्री पर लगता है। और जो एक्सियल लोड होता है वो शाफ्ट के पैरेलल में लगता है। यह parallel to the axis of shaft लगता है और यह शाफ्ट को आगे धक्का मारने का प्रयास करता है। नेक्स्ट आता है डबल रो ball Bearing. जैसा कि नाम से क्लियर है डबल रो, इसमें दो रो में बॉल को अरेंज किया जाता है। इसमें दो ग्रुप्स कटे रहते हैं जिसमें बॉल फिट रहती है, जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे। Double row ball bearing single row ball bearing की तुलना में ज़्यादा रेडियल लोड को बियर कर सकती है। हाई आरपीएम और हाई लोड के लिए डबल रो ball Bearing का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट आता है angular contact bearing. Angular contact bearing का यूज़ वहाँ किया जाता है जहाँ शाफ्ट के डिस्प्लेसमेंट होने का चांस बहुत अधिक रहता है।
और जहाँ लोड वेरी करता है, यानी कि जहाँ लोड कम या ज़्यादा रहता है, वहाँ हम angular Contact Bearing का यूज़ करते हैं। Double row angular contact bearing का यूज़ एक्सियल और रेडियल लोड को बियर करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट आता है self aligning ball bearing. Self aligning ball bearing का यूज़ हम वहाँ करते हैं जहाँ थोड़ा बहुत अलाइनमेंट डिस्टर्ब होता है और जहाँ लोड कम या ज़्यादा होता है। यह बेयरिंग अपने आप ही लोड को एडजस्ट कर लेती है। इस टाइप की बेयरिंग में जो इनर रेस रहता है वह अंदर और बाहर घूम सकता है। 30 डिग्री से कम एंगल में इनर रेस घूम सकता है, जिससे मेटल सरफेस कांटेक्ट कम हो जाता है, जिससे फ्रिक्शन भी कम हो जाता है। आपको पता है कि जितना ज़्यादा मेटल कांटेक्ट होता है उतना ही ज़्यादा फ्रिक्शन जनरेट होता है, पर यहाँ मेटल कांटेक्ट कम होने के कारण फ्रिक्शन कम हो जाता है। हाई स्पीड के लिए self aligning ball bearing का यूज़ करते हैं। Self aligning ball bearing का यूज़ इंडस्ट्रियल फैन में, मटेरियल हैंडलिंग में देखने को मिल जाता है। ball Bearing में अगला टाइप आता है थ्रस्ट ball Bearing. इस टाइप की ball Bearing का यूज़ हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल थ्रस्ट को बियर करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट आता है deep groove ball bearing. Deep groove ball bearing में वॉल का डेप्थ बढ़ाने के कारण यहाँ कॉन्टैक्ट सरफेस एरिया बढ़ जाता है, जिससे बेयरिंग की रेडियल लोड लेने की कैपेसिटी बढ़ जाती है। Basically deep groove ball bearing का यूज़ वहाँ किया जाता है जहाँ एक्सियल लोड के चांसेस ज़्यादा रहते हैं और साथ में यह रेडियल लोड को भी बियर कर सकता है। एंटी फ्रिक्शन टाइप बेयरिंग में दूसरा टाइप आता है रोलर बेयरिंग। रोलर बेयरिंग में शाफ्ट को घुमाने के लिए बेयरिंग के आउटर और इनर रेस के बीच में रोलर का यूज़ किया जाता है। रोलर लेंथ में लंबे रहते हैं। रोलर बेयरिंग के आउटर रेस और इनर रेस के साथ लाइन कांटेक्ट बनाते हैं। रोलर बेयरिंग ज़्यादा रेडियल लोड को बियर करने के लिए कैपेबल होते हैं। जहां हमें ज़्यादा रेडियल लोड को बियर करने की रिक्वायरमेंट होती है, वहां हम रोलर बेयरिंग का यूज़ करते हैं। रोलर बेयरिंग ball Bearing की तुलना में ज़्यादा रेडियल लोड को बियर कर सकता है और हायर लोड के लिए रोलर बेयरिंग का यूज़ किया जाता है। रोलर बेयरिंग में लुब्रिकेशन का होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो बेयरिंग का फेलियर होने का चांसेस बहुत अधिक रहता है। रोलर बेयरिंग में पहला टाइप आता है cylindrical roller bearing. Heavy radial load और हाई स्पीड के लिए सिलेंड्रिकल रोलर बेयरिंग का यूज़ किया जाता है। लाइन कांटेक्ट होने के कारण बेयरिंग के आउटर रेस और इनर रेस के साथ रोलर का सरफेस कांटेक्ट बढ़ जाता है, जिसके कारण बेयरिंग ज़्यादा नॉइस प्रोड्यूस करता है।
नेक्स्ट आता है स्पेरिकल रोलर bearing. इसमें bearing का इनर रेस अंदर और बाहर की तरफ घूम सकता है, जिससे थोड़े बहुत मिसअलाइनमेंट को मेंटेन कर लेती है। स्पेरिकल रोलर bearing की एक्सियल और रेडियल लोड को बियर करने की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा रहती है और इसे हाई स्पीड के लिए यूज़ किया जाता है। जहां हाई रेडियल लोड को बियर करने की रिक्वायरमेंट होती है, वहाँ स्पेरिकल रोलर bearing का यूज़ किया जाता है। स्पेरिकल रोलर bearing का use conveyor, gear box, pump और विंड टरबाइन में और मरीन में किया जाता है। नेक्स्ट आता है needle roller bearing. Needle bearing में पतले सिलेंड्रिकल रोलर का यूज़ किया जाता है, जो कि नीडल के शेप के होते हैं। नीडल bearing की रेडियल लोड को बियर करने की कैपेसिटी ज़्यादा रहती है। नीडल bearing को क्यूल bearing भी बोलते हैं। नीडल bearing में केज की ज़रूरत नहीं पड़ती है। नीडल bearing का यूज़ ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री और कंप्रेसर में किया जाता है। पतले और लंबे रोलर होने की वजह से इनर और आउटर रेस के बीच सरफेस कांटेक्ट बढ़ जाता है, जिसके कारण ये bearing ज़्यादा नॉइज़ प्रोड्यूस करती हैं। नेक्स्ट आता है टेपर रोलर bearing. इस प्रकार की bearing में रोलर टेपर शेप में होते हैं। टेपर रोलर होने के कारण यह रेडियल और एक्सियल लोड को आसानी से बियर कर लेता है। जहां हाई एक्सियल थ्रस्ट लोड को बियर करना होता है, वहां टेपर रोलर bearing का यूज़ किया जाता है। टेपर रोलर bearing का यूज़ गियर बॉक्स और एग्रीकल्चर मशीनरी में यूज़ किया जाता है। जो हमने अभी डिस्कस किया वह सभी एंटी फ्रिक्शन bearing थे। अब हम फ्रिक्शन bearing के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। फ्रिक्शन टाइप bearing में किसी भी प्रकार का रोलिंग एलिमेंट का यूज़ नहीं किया जाता है और जहां शाफ्ट पर बहुत ही ज़्यादा हाई लोड रहता है वहां फ्रिक्शन bearing का यूज़ किया जाता है। बड़ी बड़ी हाइड्रोलिक टरबाइन में फ्रिक्शन bearing का यूज़ किया जाता है। अगर वहाँ हम ball Bearing या रोलर bearing का यूज़ करेंगे तो वो हाई वाइब्रेशन के कारण और नॉइज़ के कारण टूट जाते हैं। बड़ी बड़ी हाइड्रोलिक टरबाइन में आपको जनरल bearing देखने को मिल जाएगी। फ्रिक्शन bearing भी कई प्रकार की होती हैं, पर हम कुछ इंपॉर्टेंट टाइप की फ्रिक्शन bearing को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पहला आता है फ्लूइड bearing. जैसा कि नेम से ही पता चल रहा है, फ्लूइड bearing यानी कि ऐसी bearing जिसमें शाफ्ट की लुब्रिकेशन के लिए फ्लूइड और गैस का यूज़ किया जाता है, इसलिए इसे फ्लूइड bearing कहा जाता है। यह दो टाइप्स की होती हैं, नंबर वन hydrodynamic Bearing और नंबर टू आता है Hydrostatic bearing. Hydrodynamic bearing को हम तीन स्टेप में समझेंगे। मैंने तीन फिगर दिखाए हैं जिसमें पहले में जर्नल रेस्ट पोजीशन में है। पहले हम जर्नल को समझ लेते हैं कि जर्नल क्या होता है। ये जो आपको बीच में दिख रहा है, ये शाफ्ट रहती है। शाफ्ट का वह हिस्सा जो बेयरिंग के अंदर रहता है, उसी को हम जर्नल कहते हैं। यानी ये बीच वाला पार्ट आपका जर्नल हुआ और बाहर वाला पार्ट आपका बेयरिंग हुआ और बीच वाले पार्ट में आपका ऑयल भरा रहता है। पहले में हमारा जर्नल रेस्ट में है, यानी कि जब हमारा शाफ्ट रोटेट नहीं कर रहा है, दूसरे में जर्नल घूमना स्टार्ट कर देगा, ये तब की पोजीशन है। और तीसरे स्टेप में जब जर्नल हमारा फुल स्पीड से घूमने लगता है, ये तब की कंडीशन है। पहले की कंडीशन में जर्नल रेस्ट में है, यानी कि जर्नल रोटेट नहीं कर रहा है। यहाँ जर्नल का सेंटर नीचे है और बेयरिंग का सेंटर ऊपर है। इन दोनों के बीच के गैप को इसेंट्रिक कहा जाता है। जब जर्नल हमारा घूमना स्टार्ट करता है, तब क्या होता है, जर्नल ऊपर की तरफ उठना शुरू कर देता है और जैसे जैसे स्पीड बढ़ती है और जब जर्नल फुल स्पीड में आ जाता है, तब यहाँ जो अंदर फ्लूइड भरा रहता है वह प्रेशराइज होना शुरू हो जाता है और जर्नल फुल लोड में आ जाता है। तब जर्नल फ्रीली घूमने लगता है और वह बेयरिंग का कांटेक्ट छोड़ देता है और जर्नल फ्रीली रोटेट करना शुरू कर देता है। और यह बेयरिंग को सेल्फ लुब्रिकेशन प्रोवाइड करता है, इसलिए इसे सेल्फ लुब्रिकेशन बेयरिंग भी कहा जाता है। फ्लूइड बेयरिंग में दूसरा टाइप आता है hydrostatic bearing. Hydrostatic bearing में लुब्रिकेशन ऑयल को पंप के माध्यम से प्रेशराइज करके बेयरिंग में भेजा जाता है और जब जर्नल फुल लोड में घूमने लगता है, तब जर्नल का सेंटर और बेयरिंग का सेंटर सेम हो जाता है और शाफ्ट एकदम फ्रीली रोटेट करना शुरू कर देता है। फ्रिक्शन टाइप बेयरिंग का दूसरा टाइप है plain bearing. Plain bearing में रोटेटिंग एलिमेंट का यूज़ नहीं किया जाता है। प्लेन बेयरिंग का यूज़ रोटेटिंग, स्लाइडिंग, रेसिप्रोकेटिंग और ऑक्सीलेटिंग मोशन के लिए किया जाता है। इसमें बेयरिंग फिक्स रहती है, जबकि जो जनरल रहता है वही बेयरिंग के सरफेस के साथ स्लाइडिंग मोशन करता है। प्लेन बेयरिंग सस्ती, कॉम्पैक्ट और लाइट वेट भी होती है। Plain bearing high load carry कर सकता है। इसका यूज़ एग्रीकल्चर, ऑटोमोबाइल और मरीन में किया जाता है। क्रैंकशाफ्ट में प्लेन बेयरिंग का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट आता है bush bearing. Bush bearing का यूज़ छोटी और लाइट वेट शाफ्ट को लो स्पीड से घुमाने के लिए किया जाता है। बेयरिंग में जर्नल घूमता है तब बेयरिंग का बोर इंक्रीज ना करे, इसके लिए बुश फिट कर दिया जाता है और बुश शाफ्ट के साथ ना घूमे इसके लिए स्क्रू के माध्यम से बेयरिंग को बुश के साथ लॉक कर दिया जाता है और जो बुश रहता है वो ब्रास और कास्ट आयरन का बना होता है।
अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। हम ऐसे ही मैकेनिकल फील्ड से जुड़े वीडियो आपके लिए लेके आते रहते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.